हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार वाई टू स्टडी पर। आज दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे हम Lcm और Hcf, यानी कि दोस्तों देखिए Lcm और Hcf को मिलाकर जो प्रश्न आपके पेपरों में पूछे जाते हैं दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में उसी प्रश्नों को आपको अच्छे से सिखाऊंगा। इसलिए दोस्तों आपको अगर इस तरह के प्रश्न करना नहीं आता तो आप लोग हमारे वीडियो पर अंत तक बने रहना। तो देखिए दोस्तों आज का पहला प्रश्न क्या दिया है। आज का पहला प्रश्न दिया दोस्तों, दो संख्याओं का Lcm 225 है और उनका Hcf 5 है। यदि एक संख्या 25 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर हमें Lcm पता हो, Hcf पता हो और एक संख्या दी रहे तो इसका एक सिंपल फार्मूला था दोस्तों। यहाँ पर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, उसके बाद बराबर में हो जाएगा दोस्तों Lcm गुणे Hcf। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हमारा एक सिंपल फार्मूला बन गया, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में Lcm गुणे Hcf। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर Lcm को कहते हैं हम लघुत्तम समापवर्तक और Hcf को कहते हैं दोस्तों हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि महत्तम समापवर्त। तो देखिए दोस्तों यह तो हो गया हमारा सिंपल फार्मूला। अब इसी फार्मूले पर दोस्तों इन सभी मानों को रखेंगे और हमारा राइट उत्तर पता चल जाएगा। तो देखिए दोस्तों चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। तो देखिए पहली संख्या हमारे पास क्या दी हुई है, यदि एक संख्या 25 है तो देखिए पहली संख्या दोस्तों यहाँ से है 25। अब गुणा दूसरी संख्या हमें बताना है तो दूसरी संख्या को हम ऐसे लिख देंगे, उसके बाद बराबर करेंगे दोस्तों। यहाँ पर दिया है Lcm, Lcm कितना है 225। अब फिर गुणा लगाएंगे। अब Hcf दिया है दोस्तों हमारे पास यहाँ से 5, तो यहाँ पर लिखेंगे हम 5। अब देखिए दोस्तों इस 25 को, यानी कि यहाँ पर 25 हमारा गुणे में लिखा है, तो इस 25 को हम इस साइड भेजेंगे, यानी कि इसका पक्षांतर करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से हो जाएगा सेकंड, यानी कि दूसरी संख्या बराबर 225 गुणे 5 और बटे में 25, क्योंकि 25 को अगर मैं दाहिनी तरफ लेकर आऊँगा तो यहाँ पर गुणे पे रहेगा तो इस साइड आएगा दोस्तों, तो हमारा हो जाएगा बटे में, यानी कि भाग के रूप में। तो देखिए अब 5 काटेंगे 25 को तो 5 बार गया। अब 5 से फिर हम 225 को काटेंगे दोस्तों तो यह होगा पाँच चौक बीस, कितना बचा दो बचा, तो यह हो गया पच्चीस पचम पच्चीस, यानी कि देखिए दोस्तों हमारी दूसरी संख्या हो गई फोर्टी फाइव, पैंतालीस हमारा दूसरी संख्या होगी। और दोस्तों यही हमारा राइट उत्तर हो जाएगा, यानी कि करेक्ट आंसर होगा, जो कि आपके ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। तो हमारा तीसरा करेक्ट उत्तर होगा दोस्तों। तो फिर चलिए साथियों, अब हम देख लेते हैं अगले प्रश्न को, जो कि इसी प्रकार का है। तो देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या दिया है। अगला प्रश्न हमारा दिया है, दो संख्याओं का Hcf और Lcm क्रमशः तेरह और आठ सौ उन्नीस है। यदि एक संख्या इक्यानवे है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो देखिए प्रश्न को सबसे पहले हम ध्यानपूर्वक अच्छे से देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास Hcf का मान क्या दिया है, यहाँ पर Hcf का मान दिया है तेरह और Lcm का मान दिया है आठ सौ उन्नीस। दोस्तों देखिए यह ध्यान देने वाली बात यह है कि हरदम Hcf का मान छोटा होगा और Lcm का मान बड़ा होगा। तो देखिए यहाँ पर हमने सूत्र तो सीख लिया था। तो पहली संख्या यानी कि पहली संख्या हमारे पास दिया है इक्यानवे। तो यहाँ पर देखिए सूत्र हो गया पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में Lcm गुणे में Hcf. तो देखिए यहाँ पर पहली संख्या के स्थान पर लिखेंगे हम 91 यानी कि इक्यानवे गुणा करेंगे दूसरी संख्या बराबर में लिखेंगे Lcm का मान आठ सौ उन्नीस। अब फिर गुणा लगाएंगे Hcf का, तो Hcf दिया है तेरह। अब देखिए यहाँ से दोस्तों हम क्या करेंगे, इस गुणे को यानी कि इक्यानवे हमारा बाईं साइड में गुणे में लगा है, इसे हम दाहिनी साइड में लाएंगे तो यह हमारा बटे के रूप में हो जाएगा। तो यह हो गया सेकंड संख्या यानी कि दूसरी संख्या बराबर आठ सौ उन्नीस गुणे तेरह और बटे में नाइन्टी वन। तो देखिए दोस्तों अब हम इसे काटेंगे तो यह कितनी बार जाएगा। देखिए इक्यानवे को हम आठ सौ उन्नीस में भाग लगाएंगे तो देखिए यह होगा हमारे पास नौ से काटेंगे तो नौ नवा इक्यासी, नौ इक्के नौ, यानी कि यह कटेगा दोस्तों हमारा नौ बार में। तो देखिए साथियों अगर इसका नौ मान आया तो यहाँ पर क्या हुआ, नौ गुणे तेरह। अब देखिए तेरह नवैया कितना होता है, तेरह नवैया होता है साथियों हमारा एक सौ सत्रह। तो एक सौ सत्रह हमारा इस प्रश्न का राइट उत्तर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में हमारे पास दिया हुआ है दोस्तों। तो फिर चलिए दोस्तों आपको दोनों प्रश्न अच्छे समझ में आ गया है तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आज का हम आखिरी प्रश्न देखते हैं जो कि उसी दोनों प्रश्नों पर आधारित है। तो देखिए साथियों हमारा तीसरा प्रश्न क्या दिया है, दो संख्याओं का Lcm 526 है और उनका Hcf 8 है। यदि एक संख्या 16 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो देखिए यहाँ पर भी हमारा Lcm बड़ी संख्या है और Hcf छोटी संख्या है। तो देखिए यहाँ पर सूत्र हमारा है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर में Lcm गुणे H C F. अब देखिए यहाँ पर पहली संख्या दिया है हमारे पास सोलह, तो यहाँ पर लिखेंगे हम सोलह, फिर गुणा लगाएंगे दूसरी संख्या से, फिर बराबर लिखेंगे Lcm का मान कितना है पाँच सौ छब्बीस, तो यहाँ पर लिखेंगे पाँच सौ छब्बीस। अब गुणा लगा देंगे, Hcf दिया है हमारे पास आठ, तो यहाँ पर लिखेंगे आठ। अब देखिए इस गुणे को यानी कि जो हमारा दूसरी संख्या के साथ गुणा लगा है दोस्तों, इसे हम इस साइड लेकर आएंगे यानी कि दाहिनी तरफ लाएंगे तो यह हो जाएगा हमारा बटे में यानी कि भाग के रूप में। तो यह हो गया पाँच सौ छब्बीस गुणे आठ बटे में सोलह। अब देखिए साथियों इसे हम आठ से काटेंगे तो दो बार जाएगा क्योंकि आठ दूनी सोलह। अब दो से हम पाँच सौ छब्बीस को भी काट सकते हैं तो यह हो गया दो दूनी चार, एक बचा, यह हो गया बारह, दो छंग बारह। अब यहाँ पर बचा दोस्तों छः, तो दो तिहाई छः यानी कि दो सौ तिरसठ हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि राइट उत्तर दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ऑप्शन में आप, आपके पास कहाँ पर दिया है, ऑप्शन आपका ए राइट उत्तर हो जाएगा यानी कि दो सौ तिरसठ हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो फिर चलिए दोस्तों आपको इस तरह के प्रश्न करना अच्छे से आ गया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।